हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को आदाब और सभी को जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? तो जितने भी लोग यहाँ पे जुड़े हुए हैं, आज क्या रहेगा खास, तो हम लोग डिस्कस करेंगे वो सभी क्वेश्चन जो अपने पहले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और साथ में आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। तो सबसे पहले तो welcome to Adda247। जितने भी लोगों ने अभी तक अपनी ऐप को डाउनलोड नहीं किया, फटाफट से ऐप को डाउनलोड कर लो, क्योंकि यहाँ पे पीडीएफ तो मिलेगी, साथ में sir current affairs, daily quizzes, एक एक चीज़ यहाँ पर आपको मिलने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि सर यहाँ पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है। तो एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था मैंने आपको, और होमवर्क क्वेश्चन क्या था? होमवर्क क्वेश्चन था कि पोलियो वायरस शरीर में प्रवेश कैसे करता है? सर डॉग बाइट से, या फिर मॉस्किटो बाइट से, पॉल्यूटेड फूड एंड वाटर से, या सलाइवा से यानी लार से। तो ये आपके पास थे चार ऑप्शंस, और फटाफट से आप लोग क्या आंसर देंगे, जल्दी से आंसर दीजिए। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आपने कमेंट सेक्शन में क्या क्या आंसर दिया। तो एक बार मैं सबके कमेंट्स लगा लूँ जरा, मेरे सामने यहाँ पे सिस्टम पे कमेंट्स दिख नहीं रहे। हाँ, तो बिंदास सिमरन, सुरभि, वाईटी गेमर्स और इधर इंजीनियर्स हमारे साथ हैं Kiran, Avinash, Harshul. Yes, what will be the answer? अब देखिए, अगर मैं डॉग बाइट की बात करूं तो इसके बारे में मैंने कल ही डिस्कस किया था। जो डॉग बाइट होती है सर, डॉग के बाइट से क्या होगा सर, हमको हो जाएगा रेबीज वायरस। अगर रेबडोवायरिडे की मैं बात करूं सर, ये वो वायरस होता है अगर मेरे शरीर में चला गया तो क्या होगा विमल सर, हमको ना आ, पानी से डर लगने लगेगा। पानी से डर का मतलब, अच्छा किरण कह रही है आवाज़ कम आ रही है, ठीक है मैं कह देता हूँ टीम से। सो, यहाँ पे अच्छा आप लोग ना आवाज़ का प्लीज़ बता दिया करो। चलो, और रेबीज वाले केस में क्या होता है सर, हमको पानी से डर लगता है। जो पानी से डर लगता है तो हम उसको क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं हाइड्रोफोबिया। जहाँ पे सब लोग याद रखेंगे कि फोबिया का मतलब होता है बेटू डर, और हाइड्रो मतलब हम लोग यहाँ पे पानी से संबंधित बात करें, यहाँ पे क्या होने लगेगा, जल से हमको डर लगने लगेगा, पानी से डर लगने लगेगा, राइट। सॉरी वॉल्यूम इंक्रीज कर लेना। ओके, तो यहाँ पर अगर मैं मच्छर के काटने की बात करूँ, यहाँ से भी अलग अलग टाइप के इश्यूज आ सकते हैं। कैसी समस्या हो सकती है, हो सकता है मादा एनोफिलीज की अगर हम बात करें, वहाँ पे डेंगू हो सकता है, है ना, यानी डेंगू हो सकता है। लेकिन अगर हम प्रदूषित भोजन और पानी की बात करें तो इससे सर होने वाली समस्या आपकी क्या हो गई, पोलियो, जो कि अगर इंडिया की बात करें तो यहाँ से अब इसकी समाप्ति हो चुकी है, है ना। भारत आपका पोलियो मुक्त है, लेकिन सर इसकी ड्रॉप्स यानी कि ओरल वैक्सीन दी जाती है। और सर यहाँ पर जो आंसर था सी बिल्कुल सही है, सब बच्चे बिल्कुल सही जा रहे थे। आप लोगों ने जो आंसर दिए थे उसमें से सबसे पहले विमल बाबा बिल्कुल सही, फिर अंकित, विश्वजीत, आ, अच्छा विश्वजीत जा रहे थे डी के साथ, तो यहाँ पे बेटा जो आंसर होगा वो क्या था, द आंसर वाज सी। तो यहाँ पे polluted food and water Mukesh, Rajesh, आ, उसके बाद शिवांशु। तो जितने भी लोग यहाँ पे सी के साथ गए हैं वो सब के सब सही हैं। The correct answer is option number C. So Bablu, YT gamer, जितने भी लोग प्रेजेंट हैं, I guess अब आवाज़ आपको क्लियर आ रही है। तो सर यहाँ तक तो हमारा आंसर करेक्ट था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर जो अपने प्रीवियस ईयर के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए, सो प्रीवियस ईयर से आया हुआ है तो अपने एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले में से है। Now sir question is, HIV से होने वाला रोग कौन सा है? अब पहले मुझे ये तो पता लगे कि एचआईवी भाई साहब होते क्या हैं, क्योंकि सर यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछता हूँ, जितने प्रश्न है ना पोस्टमार्टम करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो गाइस देखिए, अगर मैं आप लोगों से बोलूं एचआईवी, तो एचआईवी की फुल फॉर्म क्या होती है? एचआईवी की फुल फॉर्म है बेटू human immuno human immuno deficiency deficiency virus. अब ये वायरस अगर हमारे शरीर में चला गया तो पता है क्या होगा? हमारे शरीर में जाने से किरण, बिंदा, सिमरन, अमित, मुकेश, यहाँ पे हमको समस्या पता होनी चाहिए कि हमारी सर रोग प्रतिरोधक क्षमता खत्म। मतलब यहाँ पर क्या होगा कि वायरस, बैक्टीरिया कोई भी आराम से आएगा, समस्या खड़ी करके चला जाएगा। तो गुरुदेव यहाँ पर एचआईवी वायरस जो है सर ऑब्वियसली क्या है, ये एक विषाणु है और इस विषाणु से होने वाली समस्या है एड्स, जिसकी फुल फॉर्म होती है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। तो यहाँ पे सर डिसीज जो एचआईवी से होती है वो कौन सी होती है? AIDS, full form acquired immuno deficiency syndrome. Harshul ने मेरे सर पूछने से पहले ही बता दिया, इसकी जो टेस्टिंग होती है याद रखना, इसके टेस्ट का नाम भी पूछ लिया जाता है तो सब लोगों को पता होना चाहिए सर, काफी इंपॉर्टेंट है। इसके टेस्ट का नाम है एलिजा, ठीक है। और एलिसा की फुल फॉर्म कौन जानता है? अच्छा अनुज बाबा भी जुड़ चुके हैं, तो विमल बाबा सब लोग याद रखना, डी फॉर डॉन है, डी फॉर बबलू, तुम्हारी पिट्टू करेंगे। तो एलिजा की बात करें तो ये हो गया enzyme linked immuno sorbent immuno sorbent assay. चलिए सर, तो इसका पोस्टमार्टम हो चुका है। प्रश्न जो है इसी के इर्द गिर्द घूमेंगे और आपको यहीं से क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो एलिजा समझ में आया? मतलब यहाँ पे ना वायरस भी देखो अंग्रेजों वाले नाम रखे हुए हैं। चलो तो यहाँ पे सर एड्स वाला पार्ट डन है हमारा। अच्छा जो टीबी होती है, टीबी जानते हो कैसे होती है? ये होती है बैक्टीरिया से, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से। खैर तो यहाँ पे सर पूरा पोस्टमार्टम हो गया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं और अगला प्रश्न है ये, कुष्ठ रोग किसके कारण होता है सर? ये लेप्रसी जो है, ये लेप्रसी किसके कारण होती है? इसका आंसर देखते हैं कौन देगा फटाफट से आंसर। सो विनय, अनुज, अविनाश, लेप्रसी किसके कारण होती है? लेप्रसी। सो आपको तब तक नाम बताता हूं, आप लोगों का नाम भूल गया हूं। सो इसका नाम है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। सो विमल बाबा हमारे जौनपुर वाले भैया, उसका रितेश, विनय, भारती, बैक्टीरिया। तो जैसे मैंने आपको नाम बताया, नाम क्या बोला मैंने? नाम मैंने बोला माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। आपके लिखता हूं मैं माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। अब हिंदी और अंग्रेजी में सेम ही नाम होगा। अब अगर आप ध्यान से देखें तो सर यहां पे माइकोबैक्टीरियम जो शब्द है, यहां पे क्या दिख रहा है? बैक्टीरिया। और जयेश चवन, अविनाश, हम लोग जब इस बैक्टीरियम की बात करते हैं, मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूं, जो हिंदी वाले हैं सर, हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं जीवाणु की, राइट। सो यहाँ पर हम लोगों को पता रहना चाहिए बैक्टीरिया, यानी कि ये आपका बैक्टीरिया से फैल रहा है और ये हो गया आपका कुष्ठ रोग यानी कि लेप्रसी। तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे याद रहेगा। सो अनुज बाबा, यहाँ वायरस नहीं बेटा, यहाँ बैक्टीरिया है। चलिए सर, ये भी हमको समझ में आया। तो ऐसे प्रश्न तो सर हम लोग हाथ से नहीं निकलने देंगे। अब आते हैं इस पे। अब प्रश्न है, ये आपका जो क्वेश्चन है ना, ये मैंने जो सामने रखा हुआ ए फॉर एप्पल है बबलू, तो ये जो मैंने प्रश्न रखा है ये एक्चुअली सीजीएल का पूछा हुआ प्रश्न था।
सो, जैसा कि मैंने आपसे बोला कि आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले पार्ट में मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही रखता हूं, जिससे आप कोई भी क्वेश्चन मिस ना करें। प्रश्न है, वृक्ष की आयु वर्षों में निम्न द्वारा ज्ञात की जा सकती है, यानी age of the tree in years can be ascertained by dash. तो आप किसी भी पेड़ की उम्र कैसे पता लगाओगे? मानसी, अविनाश, क्या लगता है किसी भी पेड़ की अगर उम्र पता करनी है तो उम्र कैसे बताऊं? तो आप कहेंगे सर यहाँ पे आप कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल कर लो। मैं कहूँगा सर वो तो फॉसिल्स के लिए होता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो पेड़ है ना, जब पेड़ को आप काटेंगे तो देखेंगे यहाँ पर ना कुछ रिंग्स बनी हुई हैं ऐसे करके, तो इनको अंग्रेजी में कहते हैं बेटू एनुअल रिंग। और ये सर आप जब इनकी काउंटिंग करेंगे ये कितनी है, तो ये आपके ईयर्स बताएंगे कि ये पेड़ जो है कितना पुराना है। ठीक है, तो मुकेश, किरण, अविनाश, दीपी, विमल बाबा, तो यहाँ पे जो उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा, the number of annual rings, यानी इसके वलयाकार छल्लों की संख्या अगर आप गिन लेंगे तो उसी से पता लगेगा कितना पुराना है, राइट। सो रिंकी, अनुज बाबा, अविनाश, सबके सब टैलेंटेड हैं। जयेश, बढ़िया। अगला प्रश्न। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले जरा आपको बता दूं कि आपका ना एमपीपीजीसीएल प्लांट असिस्टेंट का बैच स्टार्ट हो चुका है। सो यहाँ पे जो बैच की फीस थी 3196, वो अब आपको मिल रही है 799 में। साथ में कल एसएससी JE का नोटिफिकेशन भी आ चुका है, है ना। तो आप लोगों को अगर बैच परचेज करना है तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे Adda247 की वेबसाइट पर, और अभी सर मंथ एंड वाले सेल भी है जिसमें हमको मिल रहा है मैक्सिमम डिस्काउंट। तो मैं जैसे ही जाऊंगा Adda247 की वेबसाइट पर, इसमें मैं जाऊंगा ऑल कोर्सेज में। ऑल कोर्सेज में जाने के बाद AE JE exam, इसमें इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल में आईटीआई, तो यहाँ पे मुझे मिल जाएगा एमपीपीजीसीएल वाला बैच, राइट। और वापस अगर मैं आऊँ AE JE एग्जामिनेशन में, इसमें मेरी जो भी ब्रांच है ब्रांच देखूंगा, जैसे मान लो इलेक्ट्रिकल तो इलेक्ट्रिकल, इंजीनियरिंग महापैक, इस महापैक में अभी मिल रही है डबल वैलिडिटी और सबसे ज़्यादा डिस्काउंट ही मिल रहा है। तो मैं अलग से एसएससी JE का ही कोर्स क्यों ला क्यों लूँ, मैं एसएससी JE, RRB JE जितने भी पेपर आएंगे सबके साथ जाना चाहता हूँ। तो ये कोर्स वाला जो बैच है मैं आपको नॉर्मली बताता हूँ तीन तीन हज़ार समथिंग का होता है। अभी ये बैच आपको मिल रहा है नाइनटीन हंड्रेड समथिंग, जिसमें आपके जितने भी बैचेस आएंगे सारे के सारे बैच इसके अंदर आ जाएंगे, यानी इंजीनियरिंग वाले एग्जामिनेशन के। आपको बस कोड लगाना है वाई सेवन टू थ्री, दो साल की वैलिडिटी के लिए, और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट अगर लेना है तो बस आप अप्लाई करो और सारे के सारे बैचेस अठारह सौ रुपये आपको मिल रहे हैं। तो सर ऐसा मौका बार बार नहीं आता है, जिसको यहाँ पे तैयारी करनी है बिल्कुल जीरो से, वो यहाँ पे आ सकता है। चलिए सर वापस आते हैं। अगला क्वेश्चन है, बैक्टीरिया की खोज किसने करी? यानी अगर मैं जीवाणु की बात करूं तो जीवाणु की खोज करी किसने? फ्लेमिंग, लैम्बल, टेमिन या ल्यूवेनहॉक? अब ये सब बैक्टीरिया की खोज करता, क्योंकि ना ये नाम से ऐसे पूछ लेता है। सो आईटी वाले, अच्छा जे ही नहीं है, ठीक है। सो वाई टी गेमर्स फटाफट इसका आंसर दो। अविनाश, रिंकी, क्या लगता है किसने खोज की होगी? और आपको हिंट दे दूं सर, आज सर कंप्यूटर में हैकिंग एंड सिक्योरिटी क्लास है, बिल्कुल आज मजा आएगा। आज आपको हैकिंग, थोड़ा बहुत हैकिंग वाले पार्ट में आपको आज हैकर बना के मानेंगे हर्षुल। तो बस पंद्रह मिनट की बात और है, उसके बाद कंप्यूटर पे आएंगे, पहले इसका देख लेते हैं।
सो बबलू नहीं बेटा, छुट्टी क्यों चल रही है, अपनी क्लासेस जा रही है रेगुलर, मैं अभी पेड बैच लेके आया हूँ। तो यहाँ पे सब लोग जो आंसर दे रहे हैं डी बिल्कुल सही है। सर ल्यूवेन हॉक ने ही क्या किया है, बैक्टीरिया की खोज की है, और याद रखिएगा इन्होंने ही जीवित कोशिका की खोज भी की थी, यानी लिविंग सेल की जो खोज की है वो इन्होंने ही की है। लेकिन मैं सर पोस्टमार्टम करे बिना मानूंगा नहीं। तो हर्षुल, अविनाश, अनुज, मेरा बस सिंपल सा क्वेश्चन ये है, संसार में सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो आप लोग जानते हैं संसार में जो सबसे छोटी कोशिका है दीपी, वो है सर माइकोप्लाज्मा। हिंदी में और अंग्रेजी में नाम एक ही है। तो सबसे छोटा अगर आपसे जीवाणु पूछ ले तो सबसे छोटा जीवाणु कौन सा है विमल बाबा? सबसे छोटा जीवाणु भी आपका माइकोप्लाज्मा ही है, राइट। सो ये क्या है, ये आपका बैक्टीरियम है। तो याद रखिएगा सबसे छोटी जो कोशिका होती है वो सर माइकोप्लाज्मा होती है। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। चलिए सर इतना पार्ट डन है, नेक्स्ट अगले पे चलते हैं। अगला प्रश्न है ये, निम्नलिखित में से किस रोग को टीकाकरण द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता? अब मान लो कि मैंने सर टीका लगा दिया और जैसे मैंने टीका लगाया मैं बच गया। तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ सर वैक्सीन का। बचपन से हम लोग सर अलग अलग टीके लगवाते हुए आए हैं। आप लोग अपने शोल्डर के इस साइड में चेक करना तो आपको ना यहाँ पे छोटा सा व्हाइट कलर का डॉट दिखाई दे रहा होगा। सब लोगों ने कभी ना कभी देखा होगा, नहीं देखा तो अभी भी चेक कर सकते हैं। ऐसे चेक करना तो यहाँ पर एक डॉट दिखेगा। मैं हाफ टी शर्ट पहना तो दिखाता। सो बेसिकली वो डॉट किसका है सर? वहाँ पे आपकी वैक्सीन लगी थी, राइट। तो वो टीका बचपन के टाइम पे लग जाता है। सो बेसिकली अब यहाँ पूछ रहा है सर ऐसा वो कौन सा इश्यू है जो वैक्सीनेशन से ठीक नहीं होगा? डायबिटीज, पोलियो, वूफिंग कफ या स्मॉल पॉक्स। सो पोलियो, काली खांसी, चेचक या मधुमेह। तो यहाँ पे पारुल जा रही हैं सी के साथ, बाकी लोग अरविंद हमारे बी के साथ जा रहे हैं, ओके। देन अनुज बाबा सी के साथ जा रहे हैं, काली खांसी, बाकी लोग। अब यहाँ पे देखिए अगर आप अलग अलग ऑप्शंस यहाँ पे देखें तो यहाँ पर ना बड़ा ऐसा लग रहा है कि सर ये भी आंसर हो सकता है, ये भी हो सकता है। और हाँ, उस वैक्सीन का नाम क्या है? बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन, बिल्कुल सही कहा आपने हर्षुल, वो है आपकी BCG vaccine. So C for cat, okay. So Gurudev यहाँ पे देखिए ये जो हम लोग ऑप्शंस की बात करें तो वूफिंग कफ यानी काली खांसी, तो काली खांसी तो आंसर नहीं है सर, नो सर। यहाँ पर ध्यान रखना ये जो मधुमेह रोग होता है ये सर बताइए किसके कारण हो रहा है? बैक्टीरिया के कारण हो रहा है क्या? बताओ भाइयों बहनों, क्या ये वायरस के कारण हो रहा है क्या? भाइयों बहनों बताइए ये प्रोटोजोआ के कारण हो रहा है क्या? भाइयों बहनों बताइए ये फंगाई के कारण हो रहा है क्या? तो भाइयों बहनों ना तो ये आपका फंगाई के कारण हो रहा है, ना ही ये बैक्टीरिया के कारण हो रहा है, ना प्रोटोजोआ के कारण हो रहा है। तो सर इसका मतलब यहाँ पे वैक्सीनेशन से इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है मित्रों। तो यहाँ पर क्या होगा आंसर सर? यहाँ पर ऐसा है कि अगर मैं यहाँ पे मधुमेह की, यहाँ पे डायबिटीज की बात करता हूँ तो सर हमारा जो पेंक्रियाज है यानी मेरा जो यकृत वाला भाग है सर, उसमें इंसुलिन जो निकलता है इसकी मात्रा अगर कम हो जाएगी तो वैसे ही मुझको सर डायबिटीज हो जाएगी। यानी कि गुरुदेव सिंपल सा फंडा है क्या कि डायबिटीज का सर टीकाकरण से कोई लेना देना नहीं है, यानी टीकाकरण से आपका डायबिटीज वाले पार्ट में कोई मतलब नहीं है। तो टीकाकरण को नियंत्रित टीकाकरण से नियंत्रित कौन नहीं हो सकता, वो है डायबिटीज यानी मधुमेह। Is that clear guys? तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। तो प्लीज गलती मत करना, बड़ा बेसिक सा पॉइंट था, तो ये समझना जरूरी है। तो डायबिटीज जो है, जहाँ पे हम शुगर की बीमारी कह देते हैं, मधुमेह रोग कहते हैं, वो आपका सर टीकाकरण से ठीक नहीं होगा। चलिए सर ये भी हमको समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये स्मॉल पॉक्स गलत मार्क्ड है, सही आंसर होगा डायबिटीज। चलिए सर ये भी हो गया। अगला क्वेश्चन है ये, किसने पता लगाया था कि पेड़ पौधों में भी जीवन होता है? So who discovered that plant trees also have life? तो पेड़ पौधों में भी जीवन होता है। तो इंसुलिन के लेवल को कंट्रोल करने के लिए वैक्सीन लगा के, यहाँ पर मानसी देखो क्या होता है कि जो वैक्सीनेशन की हम लोग बात करते हैं तो क्या है ये ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमारी बॉडी में है सर उनकी ग्रोथ से बचाता है। जैसे कि हम लोग कहते हैं हमने कोरोना के लिए वैक्सीन लगवाई थी, है ना, कोविशील्ड करके आई थी, कोवैक्सीन थी। तो क्या कर रहा था सर, वहाँ पे जो वायरस अपनी बॉडी में अगर चले गए हैं या फिर जा रहे हैं तो हमारी समस्या ना खड़ी करना, उसके लिए वैक्सीन थी, राइट। सो वहाँ पर जो आंसर था, डायबिटीज़ किसके कारण होता है? डायबिटीज़ रितेश हमारे शरीर में जो पेंक्रियाज है यानी अग्नाशय है उसका एक भाग होता है, आइसलेट ऑफ लैंगरहेंस अंग्रेजी में, हिंदी में कहते हैं लैंगरहेंस की दीपिकाएं। उसमें से अल्फा बीटा डेल्टा सेल निकलती हैं, तो बीटा कोशिका से निकलता है इंसुलिन, तो इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है तो ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है, उसको बोलते हैं डायबिटीज। समझ में आया? चलिए सर, तो अब हमको यहाँ पर सर इस प्रश्न पे आना है। तो किसने पता लगाया था? तो सर यहाँ पे जो आप ऑप्शन देख रहे हैं तो मैं आपको हिंट दे दूं सर, ये बहुत ही फेमस इंडियन साइंटिस्ट थे। अब देखिए आप गलती गलती नहीं करेंगे। तो जगदीश चंद्र बोस, बिल्कुल। तो यहाँ पे जितने भी लोग सर जगदीश चंद्र बोस जी के साथ जा रहे हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी के साथ, वो सबके सब सही हैं। अच्छा, आप लोग अपने घर पे जब दूध का पैकेट लाते हैं, अमूल दूध पीता है इंडिया या फिर कोई सा भी कंपनी का दूध जो लाते हैं, तो दूध के पैकेट में एक प्रक्रिया होती है, प्रक्रिया का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे क्या होता है कि सर उस दूध को लंबे समय तक सुरक्षित रखते हैं, तीन दिन तक दूध खराब नहीं होता है ना, बस ठंडा रखना होता है। तो उस प्रक्रिया को बोलते हैं पाश्चुरीकरण, हिंदी में कहते हैं पाश्चुरीकरण, अंग्रेजी में कहते हैं पाश्चराइजेशन। तो पाश्चराइजेशन किसने किया? सबसे पहले पाश्चराइजेशन की जो खोज है किसने की थी सर? वो थे लुईस पाश्चर, जिसकी वजह से आपका दूध जो है वो लंबे समय तक सुरक्षित बना रहता है, राइट। सो गाइस यहाँ पे जो आंसर है वो इंडियन साइंटिस्ट कौन हो गए? जगदीश चंद्र बोस। तो जगदीश चंद्र बोस ने ही पता लगाया था कि जो प्लांट्स और जो ट्रीज हैं इनमें से जान होती है। बहुत बढ़िया। सो यहाँ पे पौधों की लंबाई मापने वाले यंत्र के आ, कोष के ग्राफ, यस बिल्कुल सही आपने, पटेल बाबा सब जानते हैं हमारे, तो सही आंसर हो गया बी। नेक्स्ट, अच्छा यहाँ पे टिक ही नहीं है, तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा? जेसी बोस। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है ये, डॉल्फिन सर किस में आती हैं? डॉल्फिन क्या है सर बताइए। सो गुरुदेव हमको ये भी पता लग गया एक आ, मार्क, यस सो, क्या कह रहे हैं लोहिशा कुछ कहना चाह रहे हैं कि शंभू? मैं आपकी बात समझा नहीं बेटा, शायद लोहिशा मैं समझा नहीं आप क्या कहना चाह रहे हैं। सो रितेश, शंभू, विमल, अविनाश, रिंकी, अनुज बाबा, आलोक, सुमान से पॉइंट क्लियर है ना। जयेश, तो जयेश जा रहे हैं सबसे पहले ए के साथ कि डॉल्फिन जो है वो मछली है। अब देखिए पता क्या होता है, ये जो पेपर के जैसे मैंने क्वेश्चंस आता हूँ, मैं जानबूझ के थोड़े से ना हायर लेवल में जो क्वेश्चंस आए वहाँ से पुटअप किए मैंने क्वेश्चंस। अब मैक्सिमम बच्चे क्या करेंगे यहाँ पे जयेश, जैसे ही डॉल्फिन देखेंगे तो मछली पे टिक कर देंगे। अब जरा सोचो आपको क्या लगता है कि सर हमसे जब पेपर में क्वेश्चन पूछेगा तो हमारे एग्जामिनेशन का लेवल इतना बेसिक भी नहीं है। जैसे मैं एमटीएस के एग्जाम की बात करूँ, देखो आप लोग कोई आईटीआई करे हुए, कुछ लोग इंजीनियर्स हैं, कुछ लोग डिप्लोमा वाले हैं, तो आईटीआई डिप्लोमा और हम लोग जो बीटेक वाले कैंडिडेट्स हैं, तो हमको लगता है कि हमारा जो एग्जामिनेशन उसमें लेवल थोड़ा सा हायर एंड पे पूछेगा। हाँ, आपका एक तरह से एमटीएस का पेपर है, तो एमटीएस में हम लोग जानते हैं सर यहाँ पे सर दसवीं पास वाले बच्चे एग्जामिनेशन देते हैं, राइट। तो अगर मैं एसएससी के एमटीएस की बात करूँ, टेंथ पास वाले, तो उनका समझ में आता है कि लेवल थोड़ा सा वीक रखेगा। अब यहाँ पर होगा क्या सर, अगर डॉल्फिन्स के बारे में पूछा तो हम लोग सीधे मछली पे आंसर दे रहे हैं, तो आपको लगता है कुछ ज़्यादा ही बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया है। तो यहाँ पे सर जो आपकी डॉल्फिन होती हैं, डॉल्फिन एक्चुअली आपकी मैमल्स हैं, क्या है, स्तनधारी जीव होते हैं। तो ये सर आपको पता रहना चाहिए, राइट। सो गुरुदेव, यस सिमरन और जितने भी लोग प्रेजेंट हैं, dolphins are actually in the category of mammals. अच्छा, डॉल्फिन के बारे में एक चीज़ और सर, हमारे देश का यानी इंडिया का बताइए नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन सा है? ये पेपर में पूछ लेता है सर, पूछा हुआ है एक्चुअली। हमारे देश का बताइएगा सर नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन सा है? तो एंडोक्राइन सिस्टम का भी क्लास लाएं, बिल्कुल सर, don't worry engineer मंडल, मैंने कल ही बोला था हम लोग टॉपिक वाइज चल रहे हैं। सो, आपकी दो बजे होती है ना टॉपिक वाली क्लास, आप उसमें रेगुलर आइए, उसमें एंडोक्राइन सिस्टम ही आएगा। आज मैं उसमें सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ाऊंगा, अगले हफ्ते ही आपका एंडोक्राइन सिस्टम आएगा, डोंट वरी। सो जो बच्चे अंडे नहीं, बिल्कुल जो सर क्या करते हैं अंडे नहीं देते बच्चे देते हैं, वो मैमल्स वाली कैटेगरी में। सो, यहाँ पे डॉल्फिन सबसे बुद्धिमान जीव है, सही कहा आपने। और भारत का अगर मैं राष्ट्रीय जलीय जीव की बात करूँ सर, वो भी आपका यही है। पूरा नाम आपका केवल डॉल्फिन नहीं होगा बेटा, यहाँ पे याद रखना अपने जो नेशनल एक्वेटिक एनिमल है यानी राष्ट्रीय जलीय जो जीव है, जलीय, अगर मैं अपने जलीय जीव की बात करूँ तो कौन सा है, तो हमारा सर वो है गैंगेटिक डॉल्फिन। मुझे लगा था सब लोग आंसर देंगे, बट बेटू याद रखेंगे हमारे देश का जो नेशनल एक्वेटिक एनिमल है सर वो है गैंगेटिक डॉल्फिन। ठीक है गाइस, यहां तक याद रहेगा, वेरी इंपॉर्टेंट। और याद रखना सर बहुत बुद्धिजीव भी होता है, दैट इज इंटेलिजेंट है, इंटेलिजेंट भी होता है। चलो सर हो गया पोस्टमार्टम, इतना पोस्टमार्टम बहुत है, कोई नहीं जयेश, इट्स ओके, हो गए तो हो गए। सो यस, बिल्कुल सही बात सुदेश। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है सर, ये सीडीआरआई भारत में कहाँ स्थित है? ये सीडीआरआई पहले तो ये समझे भाई साहब होता क्या है, तो पहले आप आंसर दो, क्योंकि सर मैंने जानबूझ के आपको बोला ना कि वो क्वेश्चंस रखे हो जो एग्जाम में बार बार रिपीटेडली आ रहे हैं, वो यही क्वेश्चंस हैं। और जितने लोगों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक कर लो, और सर जितना हो सके इसे शेयर भी कर दो, राइट। चलिए क्या कह रहे हैं, ओ अनुज बाबा गलत बात। चलिए सो चंदन ठीक है, बिल्कुल सही। सो गुरुदेव, अब मैं सीडीआरआई की बात करता हूं, तो जितने को सीडीआरआई का मतलब नहीं पता, तो सेंट्रल ड्रग आ, क्या कहते हैं, सो इस, अच्छा ओके स्टडी। सो गुरुदेव ये क्या है, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो एक बार लिख देता हूँ CDRI, central drug research institute. तो ये स्थित कहाँ पर है? तो सब लोग यहाँ पे जो आंसर दे रहे हैं, आ, आदर्श एक्चुअली वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में से है। तो यहाँ पर देखो ये थोड़ा सा ना क्या है, बायो वाले पार्ट्स में लिंक कर सकता हूँ क्योंकि ड्रग्स वाले पार्ट से है, इसलिए एक्चुअली हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ते भी इसके बारे में। सो बेसिकली यहाँ पर जो आंसर होगा that is what, Lucknow, right. So यहाँ पे हमारे कोई बी के साथ थे, कोई डी के साथ थे, अरविंद हमारे बिल्कुल सही थे, सही आंसर हो गया आपका लखनऊ। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला है which of the following plant is used for biodiesel. Biodiesel के लिए हम लोग कौन से पौधे का इस्तेमाल करते हैं बताइए। कोई नहीं विमल, इट्स ओके। सो निम्नलिखित में से किस पौधे का उपयोग बायोडीजल के लिए किया जाता है? गन्ने का, सफेद गाजर या फिर सेन्ना का या जेट्रोफा? बायोडीजल के लिए थोड़ा जल्दी से आंसर देंगे प्लीज। सो अविनाश हमारे डी के साथ हैं, हर्षुल डी के साथ जा रहे हैं, रुद्राक्ष डी के साथ हैं, विनोद कुमार मौर्य अच्छा डी के साथ हैं। क्या कह रहे हैं, डी में नहीं जाना है या डी में ही जाना है बेटा? आ, चंदन ए के साथ हैं, मोनिका ए के साथ जा रहे हैं। ओके सो गाइज यहाँ पर याद रखिएगा कि बायोडीजल के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं किसका, जेट्रोफा का। अब जेट्रोफा में क्या, जेट्रोफा में सब लोग याद रखिएगा, जेट्रोफा में इसके बीज का इस्तेमाल किया जाता है, यानी इसकी सीड का। तो बायोडीजल के रूप में सर क्या करते हैं, इसकी जो प्लांट की सीड है, यानी कि सर इसके जो बीज हैं, इनका इस्तेमाल करते हैं एज अ बायोडीजल, राइट। तो पूछ ले किसके बीज का, तो घुमा फिरा कैसे भी क्वेश्चन पूछ ले, आप गलती मत करना गाइस। तो यहाँ पर सब लोग याद रखेंगे जेट्रोफा, बिल्कुल jatropha curcas, that is option number D is the correct answer. Perfect. Next अगला क्वेश्चन, सर गोल्डन राइस किस चीज के रिच सोर्स हैं? यानी सर इनमें से अगर विटामिन की बात करें तो विटामिन ए, बी, के और सी, तो गोल्डन राइस में सर सबसे ज़्यादा कौन सा विटामिन पाया जाएगा इन चार ऑप्शंस में से? शुगर केन से इथेनॉल, यस बिल्कुल सही कहा आपने। सो हर्षुल हमारे डी के साथ बिल्कुल सही थे। इसका आंसर दो सर, गोल्डन राइस क्या विटामिन डी? बेटा विटामिन डी तो सूर्य की प्रकाश से मिलती है, डी तो ऑप्शन में नहीं है। ओके अब देखिए सर यहाँ पे गोल्डन राइस, तो मैं एक एक करके सबके बारे में बताता हूँ। विटामिन ए जो होता है ना, विटामिन ए का नाम है गुरुदेव रेटिनॉल। अच्छा हिंदी और अंग्रेजी में नाम सेम ही होते हैं, राइट। सो अच्छा कोई नहीं विमल, इट्स ओके। अब धीरे धीरे यहाँ पे अब सही आंसर देना। सर विटामिन बी का नाम क्या था? बी का नाम था थायामीन। विटामिन के का नाम क्या था? विटामिन के का नाम था फाइलोक्विनोन।
और विटामिन सी का नाम था एस्कॉर्बिक अम्ल, अंग्रेजी में कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड। लेकिन गुरुदेव अब होता क्या है कि अगर विटामिन ए की कमी होगी तो मेरी आंखों में समस्या होगी, तो विटामिन ए के लिए मैं क्या खा सकता हूं? मैं सर गाजर खा सकता हूं, राइट। गाजर आपसे पेपर में बहुत बार पूछी जाती है और आप लोगों को याद भी होगी होगी, मैंने आपको ट्रिक भी बताया था। लेकिन सर इसके अलावा गोल्डन राइस भी रिच सोर्स होते हैं विटामिन ए के, राइट। सो जो gold golden rice, yes, तो गोल्डन राइस, कैरेट, ये सारे के सारे आपके विटामिन ए के रिच सोर्स हैं। तो जितने भी बच्चे ए के साथ थे, जैसे कि आदर्श हो गए हमारे, अनुज अच्छा बी के साथ थे, सो आदर्श, अजीत, विनोद, सुदेश, जितेंद्र, भारती, किरण, श्वेता, विमल, सबके सब जो विटामिन ए के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब है। सर इसका पोस्टमार्टम हो चुका है, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ा जाए। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, अच्छा पहले से आंसर था। तो हरे पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण के द्वारा निकलने वाली गैस कौन सी है? सर एक एक बच्चा जानता है, यहां से जो गैस निकलती है वो है ऑक्सीजन, और इसी ऑक्सीजन का तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं। हम लोग जो जीवित अवस्था में किसकी वजह से? इन्हीं की वजह से, राइट। सो गुरुदेव यहां पर सही आंसर होगा ऑक्सीजन। चलिए, बीसीजी का टीका किसके लिए दिया जाता है? अभी किसी बच्चे ने ना बीच में बीसीजी की बात करी थी, तो अड्डा में आ, अनुज बाबा जिनसे भी आपको बेस्ट ट्यूनिंग बैठ रही हो आप वहां पे पढ़ सकते हैं, राइट। चलिए तो यहाँ पे अब फटाफट से इसका आंसर देंगे। इसका आंसर क्या होना चाहिए? तो देखिए बीसीजी की फुल फॉर्म बता दूं आपको। बीसीजी की फुल फॉर्म होती है bacillus bacillus Calmette Guerin, right, bacillus Calmette Guerin. अब यहां पे सभी लोग, अच्छा रथ एक टॉफी, बिल्कुल सही कहा आपने, सो ये विमल बिल्कुल सही ट्रिक है आपकी। अब बीसीजी वैक्सीन का जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे सर? एक बीमारी होती है टीबी, आप लोगों ने मूवी देखी है वो कातिया वाली, तू कहे तो काटूं तू कहे तो भौंकूं, कौन सी मूवी? कातिया मूवी का नाम भूल, घातक, घातक मूवी देखी है सब लोगों ने? तो घातक मूवी में अमरीश पुरी को यही वाले इश्यू होता है, टीबी वाली बीमारी, राइट, जहाँ पे सन्नी पाजी उनके बेटे होते हैं। सो बेसिकली वो टीबी वाली बीमारी में एक्चुअली होता है कि लगातार कफिंग होती है, और इसमें आपको दो चीज़ें बताना बहुत ज़रूरी हैं, तो ध्यान सुनना। इसमें टीबी में होता है क्या है, अगर मान लो किसी को खांसी है, उसने खांसा, सामने कोई व्यक्ति उनसे बात कर रहा था, तो इवन ड्रॉपलेट के माध्यम से भी किसी ने खांसा तो खांसने में छोटे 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 सर ड्रॉपलेट्स होंगी और वो दूसरे की बॉडी में चली गई, तो उससे दूसरे को भी टीबी हो सकता है, राइट। सो बेसिकली टीबी की फुल फॉर्म हो गई ट्यूबरक्यूलोसिस। ये किसके कारण होता है? तो ये बेटा बैक्टीरिया के कारण होता है, जिस बैक्टीरिया का नाम क्या है? Mycobacterium tuberculosis. So mycobacterium tuberculosis के कारण ये होता है। लेकिन हमको इससे बचना है तो हम लोग क्या करेंगे? बीसीजी वैक्सीन का इस्तेमाल करेंगे, राइट। तो बीसीजी वैक्सीन इसके अगेंस्ट काम करती है। तो सर इसका ही पोस्टमार्टम हो गया। समय आ चुका है सर होमवर्क क्वेश्चन का, और होमवर्क क्वेश्चन है आपके सामने ये, और इसका आंसर आप आप सब लोग दे देंगे, मुझे पता है, क्योंकि मैंने आपको ना इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ कि सारी चीज़ें यहीं पे कवर अप कर लें। तो होमवर्क क्वेश्चन है, निम्न में से किसका परीक्षण करने के लिए एलिजा टेस्ट किया जाता है?
तो of which of the following ELISA test is performed. तो सर एलिजा टेस्ट किसके लिए होता है? तो एलिजा की फुल फॉर्म मैंने अभी आपको बताई थी, तो आप लोग इसका आंसर देंगे मुझे कमेंट सेक्शन में सभी लोग कि सर इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, सब लोग का आंसर चाहिए। और कल हम लोग, सब लोग याद रखना, कल मैं आपको दो घंटे आपको पढ़ाने वाला हूँ। कल हमारी थ्योरी वाली क्लास चलेगी साइंस की, तो कल सैटरडे है ना, तो मैंने आपके लिए सोचा कि मैं मैराथन वाला सेशन रखता हूँ। सो, अच्छा विमल ऐसे रोज आनंद आएगा। सो, कल हमारा है सैटरडे, और सैटरडे को आप लोगों के लिए मैं दो अलग अलग टॉपिक्स पे क्लासेस ला रहा हूँ। बारह बजे लाइव पेड बैच से लाऊंगा, कल मैं पेड बैच में पढ़ा रहा हूँ, वही चीज़ आपको बताऊंगा पेड बैच में कैसे पढ़ाता हूँ। तो गुरुदेव कल बारह बजे हम लोग पढ़ेंगे डिसीजेज वाला चैप्टर, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आते हैं, यानी रोग वाला चैप्टर। और डिसीजेस के बाद बारह बजे के बाद हम लोग अगली क्लास लेंगे दो बजे, जहां पर हम लोग डिसीजेस पढ़ लिए। डिसीज के अलावा हम लोग पढ़ेंगे नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र। तो कल आप लोग बारह बजे और दो बजे यूट्यूब पर जुड़ना मत भूलना, जहाँ पे मैं लाइव पेड क्लास से आप लोगों के लिए सेशन लेके आऊँगा, जहाँ पे आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, कल आधे घंटे के लिए नहीं, कल एक एक घंटे के लिए रहेगा। बिल्कुल विमल, जैसा आपने बोला, कल अपनी एक क्लास रहेगी बारह से एक, दूसरी क्लास रहेगी अपनी दो से तीन। कैसा रहेगा गाइस, मजा आ जाएगा ना? तो कल आप लोग जुड़ना मत भूलना, दोनों ही चैप्टर सर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो कल हम लोग ये पढ़ेंगे। ठीक है, कल हम लोग कंप्यूटर नहीं पढ़ने वाले, कल हम लोग ये पढ़ेंगे। तो चलिए सर, फिर अच्छे से ख्याल रखिए, समय हो चुका है, दो मिनट बचे हैं, मुझे अब कंप्यूटर क्लास भी स्टार्ट करनी है, तब तक पानी की बॉटल भर रहा हूँ। सब लोग अच्छे से ख्याल रखो। सो ओके देन फिर bye bye everyone, take care, जय हिंद, लव यू ऑल। और ये जैसा कि मैंने आपको बताया डबल वैलिडिटी वाला डिस्काउंट भी चल रहा है, तो आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं वाई सेवन टू थ्री और सर पा सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट। चलिए फिर bye bye everyone, take care, जय हिंद, लव यू ऑल। मान ली बेटा बात, वाई टी गेमर्स डन है, चलो टेक केयर।